अगर आप भी बनना चाहते हैं एंकर और रिपोर्टर, वीडियो एडिटर, कैमरामैन या फिर स्क्रिप्ट राइटर तो हमें संपर्क करें।
नमस्कार, आप देख रहे हैं next9sports और मैं हूं अनुश्रुति। आज का हमारा ये प्रोग्राम भारत और इंग्लैंड में खेले जाने वाले चौथे टेस्ट मैच के ऊपर है। आ, मैच के बाद में बारे में बोलने से पहले मैं आपको बता दूं एक बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग फैक्ट। कोई भी टीम टू डाउन होने के बाद कभी भी सीरीज़ नहीं जीती है, लेकिन, लेकिन सिर्फ एक ऐसी टीम है जिसने सीरीज़ जीता है, वो है ऑस्ट्रेलिया, और वो भी इंग्लैंड के खिलाफ ही। इसके बारे में और हमारे और भी बा, बातों के बारे में ज़्यादा बात करेंगे हमारे स्पोर्ट्स टीम के एडिटर से, जो हैं अभिलाष। हेलो अभिलाष, अच्छी हूँ।
Thank you श्रुति, कैसी हैं आप? अ, श्रुति, अ, सबसे पहले तो भारत और इंग्लैंड का जो कल से मैच शुरू होने वाला है ये काफ़ी इंटरेस्टिंग इसलिए हो गया है क्योंकि अ, जैसा आपने बताया कि टू डाउन थी भारतीय टीम और उसके बाद तीसरा टेस्ट मैच जो भारतीय टीम ने जीता है ये काफ़ी शानदार तरीके से जीता है। 203 रनों से भारतीय टीम ने इंग्लैंड को हराया है और अ, ये जीत इसलिए भी मायने रखती है क्योंकि इंग्लैंड में भारत की सबसे बड़ी जीत है। और यहाँ पर जैसा आप आंकड़े जो बता रही थी, मैं सुन रहा था अभी, जो पहली बार ऑस्ट्रेलियाई की टीम ने 1975 में इंग्लैंड को टू डाउन होने के बाद 3-2 से हराया था। और हालांकि ये मुकाबला ऑस्ट्रेलिया में ही खेला गया था तो थोड़ा होम कंडीशंस का फ़ायदा ज़रूर मिला था, लेकिन भारतीय टीम के पास वो कॉन्फिडेंस वापस आ गया है। अभी तक जो हमारा, जो हमारी जो पूरी सीरीज़ हुई है, यहाँ पे भारतीय टीम अपनी गेंदबाजी की वजह, वजह से नहीं हारी है। यहाँ पर आपकी फील्डिंग काफ़ी अच्छी रही है, बॉलिंग काफ़ी अच्छी रही है। आपकी, आप हारे हैं मैच अपनी बैटिंग की वजह से।
बिल्कुल।
आप आउट ऑफ फॉर्म आपके बल्लेबाज थे, लेकिन आपके बल्लेबाज ने फॉर्म में वापसी की। विराट कोहली ने शतक जड़ा, बेहतरीन उन्होंने टॉप स्पॉट भी हासिल किया है। लेकिन यहाँ पर ज़रूरी है कि अगर आपके बल्लेबाज रन बनाएंगे तो ये बात तय है कि भारतीय टीम ये टेस्ट मैच जीतेगी।
अभिलाष ने अभी बात की है विराट कोहली के बारे में। विराट कोहली के बारे में एक इंटरेस्टिंग फैक्ट और बताना चाहूँगी कि विराट कोहली जो हैं वो अभी-अभी टेस्ट मैच के नंबर वन बैट्समैन बन गए हैं, जो कि अभी हाल ही में आई आईसीसी की रैंकिंग में हमें पता चला है। इस पे आप क्या कहना चाहेंगे?
अ, श्रुति, सबसे पहले तो बता दें कि ये जो खिलाड़ी है, इसे, अ, कई दिग्गजों ने कहा है कि ये भविष्य के सचिन तेंदुलकर हैं और कहीं ना कहीं वनडे में 35 शतक हैं, 23वां शतक इन्होंने हाल ही में टेस्ट में ठोका है।
बिल्कुल।
तो क-, अराउंड उनके टोटल ऑल अराउंड अगर इंटरनेशनल हंड्रेड्स देखें तो अराउंड 5800 इनकी हो गई है। साथ ही ये एशिया के जितने भी बल्लेबाज हैं, सब कॉन्टिनेंट के अंदर जितने भी बल्लेबाज हैं, वहाँ पर विराट कोहली दूसरे ऐसे बल्लेबाज बन गए हैं जिन्होंने अपने करियर की सबसे बेहतरीन रेटिंग्स जो है हासिल की है। 737 अंक हैं।
हालांकि जिसको विराट कोहली ने पछाड़ा है उनका नाम है स्टीव स्मिथ। स्टीव स्मिथ अभी एक साल का बैन झेल रहे हैं, इस वजह से शायद विराट कोहली जो हैं वो एक साल के लिए उनके पास ये पूरा मौका है कि वो अपनी टीम को और बेहतर से बेहतर प्रदर्शन कर सकें।
हम्म।
और क्रिकेट के जो सबसे बड़े भगवान कहे जाते हैं sir Don Bradman, Don Bradman की बराबरी करने वाले हैं विराट। विराट अगर यहाँ पर एक शतक और लगाते हैं तो शायद डॉन ब्रेडमैन के उस रिकॉर्ड तक पहुंच जाएंगे। 780 का आंकड़ा है और अगर वो विराट कोहली छू लेते हैं तो शायद इनसे बेहतर बल्लेबाज कोई नहीं होने वाला।
हम्म। और अगर हम इंग्लैंड के टीम इंग्लैंड पे जो हमारी सीरीज़ चल रही है उसमें बात करें तो विराट कोहली ने अपना सबसे पहला शतक इंग्लैंड में जड़ा था इसी सीरीज़ में।
जी।
तो इससे कहीं ना कहीं मुझे लगता है कि विराट कोहली एक बहुत ही ज़्यादा स्टेबल पोजीशन पे हैं और एज अ कैप्टन अपने आप को बिल्कुल आगे बढ़कर जो है अपनी टीम के लिए परफॉर्म भी कर रहे हैं।
देखिए, ये हमेशा एक लीडर की क्वालिटी होती है, जब आप खुद परफॉर्मेंस देते हैं तो आपकी टीम भी आपके साथ उसी मनोबल के साथ आगे बढ़ती है। विराट कोहली जब साल 2014 में इंग्लैंड का दौरा करने आए थे, उस दौरान विराट कोहली की एवरेज महज तेरह की थी और शायद उसे उन्हें उस टाइम विश्व का सर्वश्रेष्ठ बल्लेबाज नहीं माना जाता था। लेकिन ये एक ऐसा खिलाड़ी है सचिन तेंदुलकर के बाद जिन्होंने दुनिया के जो टेस्ट प्लेइंग नेशंस जिसे हम कहते हैं, टॉप नाइन टीम्स के हर देश में जाकर रन बनाए हैं। सिर्फ इंग्लैंड उनसे वंचित था। यहाँ पर जेम्स एंडरसन बहुत कुछ कह रहे थे कि भाई विराट कोहली को तो हम रन बनाने नहीं देंगे, विराट को हम 20 रन पर ही आउट कर लेते, इस तरह की बातें कही गई।
हाँ।
लेकिन जब कहते हैं कि जब बल्ला बोलता है और कहीं ना कहीं लेडी लक भी काम कर रहा है, अनुष्का शर्मा ज़रूर वहाँ पर मैच देखने आती हैं जब विराट कोहली शतक जड़ते हैं, तो कहीं ना कहीं दो शतक इन्होंने जड़े हैं और जो दो टेस्ट मैच जिताए हैं भारतीय टीम को, इसमें विराट कोहली का सेवेंटी परसेंट रोल है।
अनुष्का शर्मा। बिल्कुल। हम्म।
और ये एक ऐसे कप्तान है जो सिर्फ जीतना जानते हैं।
बिल्कुल। हम्म।
इन्हें पता है कि भाई अगर मेरी टीम पर मैं परफॉर्म करूंगा तो शायद मेरी टीम भी परफॉर्म करेगी। जैसा मैंने आपको प्रोग्राम की स्टार्टिंग में ही कहा कि भारतीय टीम अपनी गेंदबाजी की वजह से नहीं हारी है। एक समय कहा जाता था कि भारत के पास गेंदबाजी नहीं है, उसकी बल्लेबाजी सिर्फ मजबूत है, लेकिन अब भारतीय टीम के पास वैरायटी है।
बिल्कुल।
जसप्रीत बुमराह वापस आए तीसरे टेस्ट में और उन्होंने क्या स्पेल फेंका है ये पूरी दुनिया ने देखा है।
बिल्कुल।
तो अब जो है साउथहैम्पटन में भारतीय टीम के पास मौका है। अगर आपके बल्लेबाजों ने रन कर दिए, अगर भारतीय टीम ने 300 से 350 रन बोर्ड पर लगा दिए, तो ये बात तय है कि भारतीय टीम टेस्ट मैच जीतेगी। और उसके बाद पांचवा टेस्ट मैच बहुत ज़्यादा जो है वो इंटरेस्टिंग होने वाला है, क्योंकि यहाँ पर अभी तक जैसे कि हम आंकड़ों की लगातार बात कर रहे हैं, यहाँ पर भारतीय टीम के पास पूरी तरह से मौका है इतिहास बदलने का। किसी भी टीम ने ऐसा कारनामा नहीं किया है टू डाउन होने के बाद कि वो टीम जीती हो सीरीज, लेकिन यहाँ पर विराट कोहली की टीम ने पूरी तरीके से वापसी की है।
बिल्कुल। आ, ये तो रही बात हमारे विराट कोहली जो कि कैप्टन है, लेकिन इससे भी ज़्यादा महत्वपूर्ण बात अभिलाष ने हमें बताई कि हमारी जो गेंदबाजी रही है वो कहीं ना कहीं हमेशा से ही कहा जाता था कि इंडिया की गेंदबाजी जो है वो कमज़ोर है, लेकिन इधर इंग्लैंड की टेस्ट सीरीज़ में जितना भी हमने देखा है उसमें यही देखा है कि हमारे जो फास्ट पेसर हैं जसप्रीत बुमराह, ईशान और साथ ही साथ मोहम्मद शमी, उन तीनों ने ही काफ़ी अच्छी गेंदबाजी की है और कहीं ना कहीं हमारी टीम को लीड भी दिलवाई है।
बिल्कुल। लीड दिलाई है क्योंकि देखिए श्रुति, अगर हमारे बल्लेबाज रन नहीं कर पा रहे हैं तो शायद इंग्लैंड के बल्लेबाज भी उतना परेशान हुए हैं।
बिल्कुल।
आपको मैं बता दूं एक छोटा सा आंकड़ा, हम तीन टेस्ट मैच, हमने तीन टेस्ट मैच की छह पारियां देखी हैं। छह पारियों में इंग्लैंड के बल्लेबाजों ने सिर्फ एक बार 300 का आंकड़ा पार किया और वो टेस्ट मैच इंग्लैंड की टीम ने जीती है। अगर वहां भारतीय टीम 107, 110 पे जो ऑल आउट हुई, अगर भारतीय टीम वहां पर 200 से 250 रन बनाती तो शायद Lord's test match team India के पक्ष में होता।
हम्म। बिल्कुल।
यहाँ पर बल्लेबाज इंग्लैंड के भी स्ट्रगल कर रहे हैं और अपनी होम कंडीशंस पे उनको ये नहीं समझ आ रहा है कि आपको बुमराह को कैसे खेलना है।
हम्म।
जॉस बटलर का मैं बयान सुन रहा था, जॉस बटलर ने खुद कहा है कि बुमराह का जो वेरिएशन है वो काफ़ी अहम है। दूसरी बात, रविचंद्रन अश्विन, हाँ मुझसे सुबह भी बात कर रही थी अश्विन के बारे में।
हम्म। हाँ।
रविचंद्रन अश्विन का जो एक रोल है, उन्हें काउंटी खेलने का बड़ा फायदा मिला है। अमूमन हमने जो रिस्ट स्पिनर्स का जो खेला है, चहल और कुलदीप यादव इसलिए चले क्योंकि वो कलाई से बॉल जो है वो स्पिन करते हैं, लेकिन ये फिंगर स्पिनर्स होते हैं।
हाँ, हाँ। हम्म।
इन्हें पता है कि हमें बॉल कहाँ पर, अगर इनको टप्पा पकड़ में आ गया तो ये एक अच्छा स्पेल फेंक कर जा सकते हैं।
बिल्कुल।
लेकिन अश्विन में जो एक चेंज दिखा है, अश्विन में चेंज ये दिखा है कि वो बॉल हवा में लहरा रहे हैं, यानी कि इंग्लिश कंडीशंस में जहां पर ओवरकास्ट कंडीशंस होती है, बॉल अगर थोड़ा सा भी हिलती है तो यहाँ पर बल्लेबाजों को दिक्कत होती है और फिर आप एलबीडब्ल्यू विकेट देकर जाते हैं।
हम्म। बिल्कुल। हम्म।
तो अश्विन के साथ ये जो है एक पॉजिटिव नोट दिखा है। लेकिन अभी मुझे थोड़ा सा ये है कि अश्विन शायद फिट नहीं है क्योंकि पिछले टेस्ट मैच में बहुत कम ओवर गेंदबाजी कराई थी उनके साथ।
बहुत कम बॉलिंग हुई थी और इस पे ये भी बोला गया था, ये भी बयान आया था कि अश्विन चोटिल हैं, इस वजह से जो है उनसे कम बॉलिंग कराई गई थी।
जी
अगर हम अश्विन की बात कर ही रहे हैं तो दर्शकों को ये भी बताना चाहूँगी कि कहीं भी अगर आप किसी भी अब्रॉड खेलते हो तो वहाँ की पिचेस जो है सूटेबल फॉर फास्ट बॉलर्स होती हैं, ना कि स्पिनर्स।
बिल्कुल।
यही कहा जाता है कि एशियाई टीमों की खासियत होती है कि उनकी जो पिचेस होती हैं वो स्पिनर्स के लिए बनाई जाती हैं और जो बाहर के बॉलर्स हो, जो बाहर की पिचेस होती हैं वो फास्ट बॉलर्स के लिए अमूमन ज़्यादा बनाई जाती हैं।
जी।
इसलिए यहाँ पे अश्विन का परफॉर्म करना ये एक अपने में ही बहुत बड़ी बात है और मुझे लगता है कि अश्विन को इस टेस्ट मैच में काफ़ी ज़्यादा चांसेस मिलने की उम्मीद है।
अ, अश्विन देखिए श्रुति, अश्विन तो रहेंगे टीम में, लेकिन अगर अश्विन फिट नहीं होते हैं, क्योंकि ये मैच से पहले ही पता चल पाएगा, अगर अश्विन फिट नहीं होते हैं तो रविंद्र जडेजा डेफिनेटली खेलेंगे अगला टेस्ट मैच। लेकिन यहाँ पर जैसा आपने बताया कि भारतीय सब कॉन्टिनेंट में या सब कॉन्टिनेंट के अंदर यहाँ पर पिचेस जो है वो स्पिन ओरिएंटेड होती हैं, लेकिन पेस अटैक जो है वो थोड़ा इंग्लैंड और ऑस्ट्रेलिया में हमें ज़्यादा देखने को मिलता है।
बिल्कुल। ऑस्ट्रेलिया।
लेकिन इंग्लिश कंडीशंस जो हैं यहाँ पर दिक्कत आपके पेसर्स इस वजह से खड़ी कर पाते हैं, बॉल इस वजह से स्किट होती है क्योंकि यहाँ पर डेली बारिश होती है, हर दो तीन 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 दिन में ओवरकास्ट कंडीशंस होती हैं, जिसका फ़ायदा पूरे गेंदबाजों को मिलता है और एंडरसन ने वो दिखाया है।
हम्म। हम्म।
यहाँ पर हमारे गेंदबाज भी भारी पड़े हैं। मैं ये नहीं कहूँगा कि सिर्फ इंग्लिश बल्ले गेंदबाजों ने ही बहुत अच्छी गेंदबाजी की है, भारतीय गेंदबाज पूरी ढंग से भारी पड़े हैं। यहाँ पर अगर विराट कोहली चाहें तो शायद विदाउट स्पिन गेंदबाज भी लेकर उतर सकते हैं, लेकिन स्पिनर्स की ज़रूरत जो है आपको सेकेंड इनिंग्स में ज़रूर पड़ती है।
जब बॉल जो है थोड़ी पुरानी हो जाए।
बॉल थोड़ी पुरानी होती है, पिच जो है वो थोड़ा सा टूट जाता है, क्रैम्प्स दिखने लगते हैं और उसके बाद फिर जो है आपके स्पिनर जो है स्पॉट पकड़कर गेंदबाजी कर सकते हैं।
हम्म।
अब आप देखिए सेकेंड टेस्ट मैच में इंग्लैंड की टीम ने आदिल रशीद को खिलाया। स्पिन आदिल रशीद ने बड़ा परेशान किया विराट कोहली को इस पूरी सीरीज में, लेकिन यहाँ पर आदिल रशीद की ज़रूरत ही नहीं पड़ी क्योंकि उनकी कंडीशंस वैसी थी।
हम्म।
तो यहाँ पर हो सकता है कि विराट कोहली ने गेंदबाजी नहीं कराई तो इसका मतलब ये नहीं है कि अश्विन जो है वो इंपॉर्टेंट प्लेयर नहीं है। आपके पास इंपॉर्टेंट प्लेयर वो हैं, टॉप 11 में खेल रहे हैं, दैट मीन्स कि वो इंपॉर्टेंट है।
बिल्कुल। इम्पोर्टेंट है।
अब ये खेलना दिलचस्प, ये देखना दिलचस्प होगा कि आखिर विराट कोहली किस तरह के कॉम्बिनेशन को लेकर आगे जाते हैं।
आ, हमने बात किया बॉलर्स के बारे में, हमने बात किया अपने बैट्समैन के बारे में, लेकिन हमने एक चीज़ नहीं ध्यान दिया कि हमारे इस टीम में अभी-अभी एक अंडर 19 टीम का लड़का जो है डेब्यू करने वाला है।
हम्म।
मैं आपको बता दूं कि उनका नाम पृथ्वी शॉ है, जो कि डेब्यू करने वाले हैं।
पृथ्वी शॉ।
पृथ्वी शॉ आ, कैसे अंडर 19 टीम से सिर्फ छः महीने के अंदर जो है वो अपनी इंडियन मेन टीम में जो है जगह बना ली है, इसके बारे में आपको अभिलाष और
आपको बता दें कि आ, मैं मतलब काफ़ी ज़्यादा इम्प्रेस हूँ पृथ्वी शॉ की बैटिंग से, क्योंकि आ, जो ये <coughs> कैप्ट कैप्टन तो हैं ही अच्छे, अंडर 19 टीम का वर्ल्ड कप इन्होंने जिताया इस साल का शुरुआत में ही, लेकिन पृथ्वी शॉ ने उसके बाद 14 पारियों में 14 फर्स्ट क्लास मैचेस में करीब 1500 के आसपास रन बनाए हैं और उनकी औसत है करीब 60 की, जिसमें उनके सात शतक और पाँच अर्धशतक हैं।
हम्म।
तो पृथ्वी शॉ एक इंपॉर्टेंट प्लेयर तो हैं ही और इन्होंने परफॉर्म किया है। पृथ्वी शॉ, हनुमा विहारी दोनों को टीम में लाया गया है, लेकिन यहाँ पर ज़्यादा चांसेस जो है वो पृथ्वी शॉ के हैं।
हम्म।
आपको एक छोटे से आंकड़ों से रूबरू करा दूं मैं कि विराट कोहली 38 टेस्ट मैच अपनी कप्तानी में खेल चुके हैं और इन 38 के 38 मैचेस में उन्होंने टीम चेंज की है, चाहे वो जीते हों या फिर वो हारे हों।
हम्म। हम्म।
तो यहाँ पर कप्तान की भूख साफ नजर आ रही है कि उन्हें कैसे भी करके मैच को जीतना है, भले उनका दाव उल्टा पड़े या सीधा।
हम्म।
सेकेंड टेस्ट मैच भारतीय टीम हारी, वहां पर आलोचना हुई कि भाई आपने कुलदीप यादव को क्यों खिलाया।
हम्म, हम्म।
थर्ड टेस्ट मैच आप जीते, आपको पता है कि भाई आपकी टीम क्या होनी चाहिए, तो शायद इस वजह से पृथ्वी शॉ का टच अच्छा है और जिस बल्लेबाज का नेट्स पर टच अच्छा चल रहा होता है वो बल्लेबाज जो है वो आगे लेकर जाता है। और कल करीब घंटों प्रैक्टिस कराई है, तो ये बात साफ है कि शिखर धवन, के राहुल में से कोई एक खेलेगा और पृथ्वी शॉ अपना डेब्यू करेंगे।
बिल्कुल। आ, जाते जाते इससे पहले हम ये जान लेते हैं कि Playing XI की संभावना आपके हिसाब से क्या हो सकती है इस बार?
देखिए, मेरे हिसाब से टीम में इस बार एक ही चेंज देखने को मिल सकता है श्रुति। मैंने जैसे अभी भी बताया कि शिखर धवन और के राहुल में से कोई एक खेलेगा, पृथ्वी शॉ अपना डेब्यू करेंगे। तीन नंबर पर आपके चेतेश्वर पुजारा सेट हो गए, उन्होंने पिछले मैच में एक बेहतरीन पारी खेली। चार नंबर पर कप्तान कोहली की प्लेस कोई नहीं ला सकता। पाँच नंबर पर उपकप्तान अजिंक्य रहाणे, क्योंकि उन्होंने एक अच्छी पार्टनरशिप दी थी जिसकी वजह से भारत ये टेस्ट मैच जीत पाया। छः नंबर पर rishabh pant, पिछले मैच के डेब्यूटेंट, बेहतरीन परफॉर्मेंस दी उन्होंने भी। सात नंबर पर आपके hardik pandya ऑलराउंडर का रोल निभाएंगे, अर्धशतक जड़ा था और उसके बाद स्पेल जो डाला था पहली पारी में एक सौ इकसठ पर बुक करने में अहम भूमिका निभाई थी। उसके बाद आपके जो पेस अटैक है ईशांत शर्मा, मोहम्मद शमी, जसप्रीत बुमराह, इन तीनों को का खेलना लगभग तय है। और स्पिनर की अगर बात की जाए तो रविचंद्रन अश्विन खेलेंगे। अगर अश्विन की फिटनेस पर फैसला आ जाता है, अगर अश्विन नहीं खेलते हैं तो रविंद्र जडेजा खेलना उनका तय है।
चलिए लेकिन अभिलाष मैं एक बात ज़रूर बोलना पूछना चाहूँगी कि विराट कोहली जो हैं, जो इतने सारे चेंजेस कर रहे हैं, जैसा कि आपने भी बोला, तो कहीं ना कहीं ये वर्ल्ड कप के लिए एक परफेक्ट टीम सोचने की तो ज़रूरत नहीं है, मतलब वो ये तो नहीं सोचे कि हमें वर्ल्ड कप के लिए एक अच्छा कॉम्बिनेशन सेट हो जाए।
देखिए श्रुति, बिल्कुल हो सकता है, क्योंकि बहुत अच्छा क्वेश्चन आपने पूछा है, क्योंकि वर्ल्ड कप जो है अगले साल जून में ही है। अमूमन इंग्लैंड में जो है जून में समर्स चलते हैं और ज़्यादा वर्ल्ड कप का टाइम जो है वो एक से डेढ़ महीने का होता है, लेकिन जुलाई आते आते जब जहाँ पर वर्ल्ड कप ख़त्म होने वाला होगा वहाँ इसी टाइप की कंडीशंस रहेंगी।
बिल्कुल।
तो हो सकता है कि विराट कोहली परख रहे हों कि कौन सा गेंदबाज जो है वो मुझे विकेट निकाल के दे सकता है, क्योंकि आपको अब अगर आप हम आपको फ्लैट विकेट्स भी दें इंग्लैंड में तो आप रन बनाएंगे उसमें, लेकिन जब कंडीशंस ओवरकास्ट होती हैं, जब बादल आते हैं और जब पानी गिरती है और जब हवाएं चलती हैं, तो यहाँ पर ये कंडीशंस उतनी ही ज़्यादा ख़राब हो जाती है बल्लेबाजी के लिए।
हम्म। हम्म। बिल्कुल।
तो बहुत इंपॉर्टेंट होता है कि आप यहाँ पर अपने गेंदबाज को टेस्ट कर लीजिए, क्योंकि इसके बाद आपको इंग्लैंड आना नहीं है।
बिल्कुल। बिल्कुल बिल्कुल।
तो अब यहाँ से नौ महीने का समय बचा है, हो सकता है विराट कोहली जो है अपना टीम कॉम्बिनेशन ढूंढ रहा हो।
बिल्कुल। चलिए दर्शकों, आज के प्रोग्राम में बस इतना ही। हमें दीजिए इजाज़त। इसके बाद आपको और भी अपडेट्स के लिए जितने भी स्पोर्ट्स अपडेट्स हैं, प्लीज़ हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।
Start your career with us.
अगर आप भी बनना चाहते हैं एंकर और रिपोर्टर, वीडियो एडिटर, कैमरामैन या फिर स्क्रिप्ट राइटर, तो हमें संपर्क करें।